इस वक्त जो सिटिंग गवर्नमेंट है वो कह रहे हैं इमरान खान साहब कुछ भी नहीं छोड़ के गए, अब तो सरकारी असासे बेच के मुल्क चलाना पड़ेगा।
लाहौर से कराची, मोटरवेज, एयरपोर्ट्स, F9 park.
कि पाकिस्तान गवर्नमेंट अपने जो असासे, जो अपने एसेट्स हैं फॉरेन कंट्रीज़ में, वो सब बेचने जा रही है, लीज पे देने जा रही है। उसने ये बिल पास किया है कि इसके ऊपर हमारे से कोई पूछ भी नहीं सकता।
अमेरिका के साथ एक और कंडीशन भी है, भारत के साथ अपने रिलेशनशिप ठीक करो, और उसके लिए आप, आप कहते हैं घुटनों के बल होके ताशकंद में अगले हफ्ते बिलावल भुट्टो साहब ज, ज, आ, डॉक्टर जयशंकर से मिलने की कोशिश कर रहे हैं।
सभी को पता है इसके पीछे जो काफर ममालिक हैं, ठीक है, दुश्मन ममालिक हैं, ठीक है, इंडिया कह सकते
कौन से ममालिक दुश्मन है?
और अमेरिका आपको कह रहा है कि भारत का के साथ रिलेशनशिप ठीक करो भारत की टर्म्स पर, अमेरिका और भारत की।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदुस्तान स्पेशल एचडी के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तान की इस समय कंडीशन इतनी ख़राब हो चुकी है कि पाकिस्तान अब लग रहा है कि पूरा का पूरा अब पाकिस्तान बिक जाने वाला है, क्योंकि पाकिस्तान में दस बड़े-बड़े ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो कि अभी गिरवी रख दिए गए हैं। जैसे कि पाकिस्तान के अंदर में अभी एयरपोर्ट और जो पाकिस्तान की बड़ी-बड़ी सड़कें हैं, जो कि बहुत ही जानी मानी सड़कें हैं, वो सारी की सारी इस समय गिरवी रख दी गई हैं। दोस्तों, पाकिस्तान का कंडीशन इस समय इतना ख़राब हो चुका है कि अब उसको कर्ज चुकाने के लिए अपने देश की संपत्ति को गिरवी रखना पड़ जा रहा है। दोस्तों, पाकिस्तान में वो दिन दूर नहीं है कि जब पाकिस्तान की हालत जो है श्रीलंका से भी बदतर होने वाली है। जिस तरह से श्रीलंका की समय हालात है कि वहाँ की जो पीएम है वो अपने राज्य को छोड़ के वो दूसरे देश में भाग गए हैं और वहाँ के जो लोग हैं वो हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर आ चुके हैं। इसी तरह के हालात अब पाकिस्तान के अंदर में भी साफ-साफ नज़र आने लगा है, क्योंकि जिस तरह से पाकिस्तान की कंडीशन इस समय इतना ख़राब हो चुकी है, उसके बाद लोगों के पास कोई चारा नहीं बचने वाला है। उनको एक ही सहारा दिख रहा है कि अब वहाँ के पीएम को हटाना पड़ेगा। दोस्तों, साजिद तरार का भी यही मानना है कि अब बहुत दिन बहुत दूर नहीं है कि जब पाकिस्तान के फॉरेन जो मिनिस्टर हैं वो जयशंकर के पैरों में गिर जाएंगे घुटनों के बल, और वो उनसे इस समय जिस तरह से मिलने के लिए एकदम से तड़प रहे हैं वो अब बहुत ही जल्द भारत के घुटनों पर गिरने वाले हैं। तो दोस्तों, इसी टॉपिक पर वीडियो है तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनी है, तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को एंजॉय करिए, मैं मिलता हूं आपसे वीडियो के लास्ट में।
पाकिस्तान की सरकार ने ये फैसला किया है और एक स्पेशल ऑर्डिनेंस आया है, अ, जिसका मतलब है कि पार्लियामेंट को बाईपास करके एक ऑर्डिनेंस आया है कि पाकिस्तान अपने स्टेट एसेट्स जो हैं, जो हमारे, जो हमारी हुकूमत की कंपनियां थी, जिन जो जिसमें हमारे लोग मुलाजम थे, वो स्टेट एसेट्स जो है वो यूएई को बेच रहे हैं। तो आप क्या समझ रहे हैं कि ये तो फिर हम बहुत करीब है डिफॉल्ट के, और एक तो इस वक्त मुल्क में अफरा तफरी भी है, जुडिशरी अपना निजाम लगा के बैठी हुई है, सियासतदान अपनी लड़ाइयां कर रहे हैं, और इस वक्त जो सिटिंग गवर्नमेंट है वो कह रहे हैं इमरान खान साहब कुछ भी नहीं छोड़ के गए, अब तो सरकारी असासे बेच के मुल्क चलाना पड़ेगा। इस ट्रेंड को आप कैसे देख रहे हैं?
चीमा साहब, ये एक, मैं सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा कि मैं टोटली डिसएग्री विद ये जो इन्होंने ऑर्डिनेंस पास किया है। ऑर्डिनेंस पास कर इन्होंने छह छह कवानीन, छह एक्ट जो है उनको बाईपास किया है और इस ऑर्डिनेंस, यही ऑर्डिनेंस ही हमारे, हमें यहां तक लेकर आए हैं। यहां मैं, मैं मेंशन करना चाहूंगा, आरवी, आरिफ अलवी साहब भी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में काम करते थे। अब मैं इसमें दूसरी जो सबसे बड़ा जो मैंने इसको तफसील के साथ पढ़ा, मैं अभी बल्कि वो छह एक्ट जो है वो भी आपको बताता हूं जिनको बाईपास किया गया है। लेकिन जो ही जब मैंने इसकी खबर को पढ़ा है और साथ यूएई को पढ़ा है तो दो चीजें सामने नजर में आ गई। इसी यूएई की बीमारी की वजह से हमें अकामे मिले थे, इसी यूएई के एरिया के अंदर ही कतर से लेटर भी आए थे और इसी एरिया से ही हमारे वहां से गैस के मुआहदे भी हुए थे। तो पहले ही खलीजी रियासतों के साथ हमारे जो है रिलेशनशिप डूबियस है और इसके अंदर जो इन्होंने पावर्स ली हैं वो जमीन बेचने के लिए फॉरेन एंटिटी और फॉरेन कंट्रीज को, एलएनजी के प्लांट और उनकी मशीनरियां बेचने के लिए और, और सारे ये पावर प्लांट और ये यूएई को देने के लिए इन्होंने किया है, सिर्फ इसलिए क्योंकि आईएमएफ ने कहा है कि आप चार बिलियन डॉलर इकट्ठा करें और आज की इस इस जो खबर में था कि ये दो से दो point two point five billion dollar इकट्ठा करेंगे ये सारा कुछ बेचकर। आईएमएफ ने कहा है कि अगर आप चार बिलियन डॉलर अपने दोस्त ममालिक से लाएंगे तो हम वन पॉइंट सेवन बिलियन आपको देंगे। मेरी नजर में अब मैं पांच सवाल है जो मैं उनको पूछना चाहता हूं अपनी रूलिंग एलीट से, क्योंकि अवाम हमारी को तो उन्होंने बेवकूफ बना दिया, बिल्कुल उनको समझ नहीं आ रही हमने राइट जाना है, लेफ्ट जाना है, कहां जाना है, हमने प्रेसिडेंसी के स्विमिंग पूल में जाके नहाना है या हमने प्राइम मिनिस्टर हाउस के स्विमिंग पूल में जाके नहा के तस्वीरें सीएनएन पे लगवानी है। अब बिल्कुल पाकिस्तानी अवाम को इस वक्त कुछ पता नहीं चला। मेरे पांच सवाल हैं रूलिंग एलीट से। क्या ये इमरान खान प्रोजेक्ट नंबर टू है? क्या ये अठारहवीं अठारहवीं तरमीम को खत्म करने के लिए ड्रामा रचाया जा रहा है? क्या पाकिस्तान में सदारती निजाम लाने के लिए ये ड्रामा किया जा रहा है? कि और मेरा चौथा आखिरी सवाल ये है, पांचवा, कि क्या आपने तैयारी कर ली है कि आपने किस तरह अगला साल गुजारना है जब आपको बाहर से पैसे नहीं मिले? और यहां पे मैं एक और चीज बताना चाहूंगा, क्योंकि मैं अमेरिका में बैठा हूं, यहां पे एक बड़ा लुक्रेटिव होटल है, रोजवेल्ट होटल। इस वक्त जितने भी रूलिंग एलीट है, चाहे नवाज लीग की हो, चाहे पीपल्स पार्टी की हो, चाहे पीटीआई की हो, उस पे डाका, उस पे कदगन मारने की हर पार्टी ने ट्राई की। उसके बाद दूसरा एसेट है जो लाइन में आगे लगेगा, वो पाकिस्तान स्टील मिल होगा। आज मैं, मुझे शौक हुआ एक आर्टिकल पढ़ के कि आपके ऊपर इतना ज्यादा प्रेशर है, जब आईएमएफ के सामने आप आए हैं, आईएमएफ आपको जलीलो ख्वार कर रहा है, मिन्नतें तरले हो रहे हैं, अमेरिका के साथ एक और कंडीशन भी है, भारत के साथ अपने रिलेशनशिप ठीक करो।
और उसके लिए आप, आप कहते हैं घुटनों के बल होके ताशकंद में अगले हफ्ते बिलावल भुट्टो साहब ज-, ज-, आ, आ, डॉक्टर जयशंकर से मिलने की कोशिश कर रहे हैं। समरकंद में सितंबर में दूसरी, अ, मीटिंग अपनी, अ, जो है वो अरेंज करने की कोशिश की जा रही है। और अमेरिका आपको कह रहा है कि भारत का के साथ रिलेशनशिप ठीक करो भारत की टर्म्स पर, अमेरिका और भारत की टर्म्स पर, पाकिस्तान की टर्म्स पर नहीं। One sided, one sided talk शुरू करो, वन साइडेड चीजें ठीक करो। और आप करेंगे क्योंकि आपकी मजबूरी है, क्योंकि लूट मार खराबी इतनी हो चुकी है आपका। आप बिल्कुल, मैंने आपको कहा है कि अगर जिन, जिस रवश पे आप चल रहे हैं, कुछ दिनों की मार है कि लोग प्रेसिडेंसी के स्विमिंग पूल में नहा रहे होंगे और कुछ दिनों की रवश है कि वो कौमी असम्बली के स्विमिंग पूल में नहा रहे होंगे, जिस तरह कोलंबो में हुआ था। आपको वैसे सबसे बड़ा मशवरा मैं दूंगा फॉरेन अपने, अपने फॉरेन ऑफिस को कि चंद मुल्कों के अंदर अप-, अपनी एम्बेसियां रख के दूसरी बंद कर दें, क्योंकि आपकी एम्बेसियां शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट बनाने से भी कासर है, उनको तो पता ही नहीं फॉरेन पॉलिसी क्या चीज होती है। और फॉरेन पॉलिसी है क्या पाकिस्तान की? फॉरेन पॉलिसी ये चीजें तब होती हैं जब आप उनके साथ कोई आप रिलेशनशिप रखने के काबिल हो, कोई ट्रेड करने के काबिल हो। ना आप किसी के साथ रिलेशनशिप रखने के काबिल हैं, ट्रेड करने के पास, करने के लिए आपके पास सिवाय करप्शन के, फ्रॉड के और डबल गेमों के अलावा तीसरी चीज ही कोई नहीं है। आप क्या, आप, आप सोचें जरा, पिछले तीन साल में आप क्या एक्सपोर्ट कर रहे थे? सोचना चाहिए, लिस्ट में बैठ के बनाओ। तो ये ट्रेड मिनिस्टर इतना खर्चा बंद करो जो डॉलरों में कर रहे हो, ये कौम इसकी प्राइस पे करेगी। ये जो कुछ भी हो रहा है ना चीमा साहब, ये जो दो चार दिनों में जो कुछ होने वाला है, ये पाकिस्तान की नस्लें इसकी कीमतें अदा करेंगी। ये बंदा, ये बंदा अपने बच्चों के पास लंदन चला जाएगा, ये नहीं रहेगा यहाँ। इसने आज तक ना जेल देखी है, ना इसने कोड़े खाए हैं, ना इसने जूते खाए हैं, इसने कुछ भी नहीं किया। इसने सिर्फ अवाम को, इसने इस्लाम मजहब कार्ड यूज किया, एंटी अमेरिकन कार्ड यूज किया और गद्दारी का कार्ड यूज किया। ये तीन चीजें निकाल दें, इसकी सियासत ही खत्म।
कि पाकिस्तान गवर्नमेंट अपने जो असासे, जो अपने एसेट्स हैं फॉरेन कंट्रीज़ में, वो सब बेचने जा रही है, लीज पे देने जा रही है। और इस पर जो कैबिनेट है पाकिस्तान की, उसने ये बिल पास किया है कि इसके ऊपर हमारे से कोई पूछ भी नहीं सकता। बैरून मुल्क जितने भी पाकिस्तान के असासे हैं, जो माल है, वो बेचने जा रही है। तो क्या ये ठीक हो रहा है? हमारा मुल्क है और ये बेचने जा रहे हैं।
नहीं, ये ये लोग ठीक नहीं कर रहे, ये लोग ज़्यादती कर रहे हैं। हम गरीबों से, हम दुकानदारों से, हमारी अवाम से ज़्यादती हो रही है, क्योंकि हमारे आबाओ अजदाद मेहनत करके यहाँ पर रहे हैं, पार्टीशन के टाइम आए हैं। अब ये लोगों की बाहर जायदादें हैं, इनके बेटे, इनकी फैमिली हैं, सब उधर है, इनकी प्रॉपर्टियाँ उधर है। इंडिया में यहूदी लॉबी इनकी चल रही है। ये चाहते हैं हम पाकिस्तान बेच के निकल जाएंगे, लेकिन हम ये होने नहीं देंगे।
देखो, ये सरासर गलत है, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है।
वो कह रहे हैं जी हम मुल्क की बेहतरी के लिए, मुल्क को आगे चलाने के लिए बेच रहे हैं।
देखो, ये मुल्क को आगे चलाने के लिए नहीं बेच रहे। देखो, मैं एक आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ। ए- एक हमारा घर हो, ठीक है, अब हम उस घर को चलाने के लिए अगर हम कर्जे लें, ठीक है, एक साल लें, दो साल लें, तीन साल लें, जितना जितना भी टाइम लें।
चार पाँच साल बाद वो जिससे कर्जा ले रहे होंगे वो कहेगा कर्जा वापस करो नहीं तो घर खाली करो।
हाँ, वो जारी बात है, वो कहेगा मेरा कर्जा दो नहीं तो घर खाली करो। इसी तरह ये हुक्मरान पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं, ये सरासर गलत है। ये मुल्क इस्लाम के नाम पे बना है, ठीक है।
इसके पीछे है कौन है, आपको क्या लगता है कौन ये साजिश कर रहा है पाकिस्तान को नीचे से नीचे करने की?
देखो, ये तो जारी बात है, सभी को पता है। इसके पीछे जो काफर ममालिक हैं, ठीक है, दुश्मन ममालिक हैं, ठीक है, इंडिया कह सकते हैं, अमेरिका कह सकते हैं, कोई भी कह सकते हैं।
कौन से ममालिक दुश्मन है?
तो दोस्तों आप लोगों ने वीडियो में देखा कि किस तरह से जो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर हैं वो अब भारत के घुटनों में टेकने के लिए एकदम मजबूर हो गए हैं और वो राब्ता करने के लिए जयशंकर जी से वो एकदम तड़प रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि भारत ही एक ऐसा देश है जो उनकी मदद कर सकता है। अब हमको भारत से दुश्मनी नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि जिस तरह से भारत इतना ज़्यादा पावरफुल हो चुका है वो हमें कभी भी इस देश के नक्शे से मिटा सकता है। और दोस्तों पाकिस्तान की जो हालात की बात की जाए तो वहाँ की हालात इतनी ज़्यादा दयनीय हो चुकी है कि वहाँ के जो लोग हैं वो मर रहे हैं, वो भूखे मर रहे हैं, उनको खाने के लिए पैसे नहीं हैं, वो उनके लिए कोई भी पैसे देने के बाद भी उनको पर्याप्त मात्रा में भोजन नहीं मिल पा रहा है। और दोस्तों पाकिस्तान की जो सरकार है वो अपने देश को बेचने पे लग गई है। वो वहाँ की सड़कें, वहाँ के एयरपोर्ट, वहाँ के बंदरगाह, हर एक चीज़ को वो बेच दे रहे हैं और इसमें चाइना सबसे ज़्यादा मज़े ले रहा है, क्योंकि चाइना ही एक ऐसा देश है जो उसको पैसे देता है और उसके बदले उसकी सामान को, उसकी चीज़ों को वो गिरवी रख लेता है। और दोस्तों पाकिस्तान की हुकूमत का ये कहना है कि हम अगर पाकिस्तान का कोई भी हिस्सा बेचें या पाकिस्तान की कोई भी चीज़ों को गिरवी रखें तो आवाम इसका जिम्मेदार नहीं रहेगी, आवाम इस पर कोई भी सवाल नहीं उठाएगी कि हम इस चीज़ को क्यों बेच रहे हैं। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान में श्रीलंका वाली जो कंडीशन है वो काफ़ी जल्दी नज़र आने वाली है, क्योंकि श्रीलंका भी इसी तरह से चीन के चंगुल में फंस गया और उसने उससे बहुत सारे लोन लिए और अपने सारे के सारे जितने भी प्रोजेक्ट थे उसने चीन को गिरवी दे कर रख दिए। और चीन इसी तरह की हालात पाकिस्तान के अंदर में पैदा कर दिया। पाकिस्तान भी वो दूर दिन दूर नहीं है जब चीन के जैसे वो भी मारे मारे फिरेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।